Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जिस न्यूज़ का आप सबको बहुत बेसब्री से इंतज़ार था कि क्या UPSC, EPFO, AO, EO का एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा। 9 मई को हमारा पेपर होना था, तो बच्चे कंटिन्यूसली पूछ रहे थे कि होगा या नहीं होगा। पिछले दिनों से बहुत सारी न्यूज़ भी चल रही थी कि हो गया हो गया। तो अब ऑफिशियली UPSC ने बोल दिया है कि आपका epfo का एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो चुका है। UPSC की वेबसाइट के ऊपर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है इसका। तो अब आपका पेपर नाइन्थ ऑफ मई को नहीं हो रहा है because of the increasing Covid cases, जो कोविड पेंडेमिक का चल रहा है पूरे कंट्री के अंदर, उसको नज़र में रखते हुए UPSC ने epfo का एग्जाम पोस्टपोन कर दिया है। तो क्या कोई नई डेट दी गई है? नहीं, बिल्कुल कोई भी नई डेट नहीं दी गई है अभी UPSC के थ्रू। मैं आपको एक बार वेबसाइट के ऊपर ही ले चलता हूं, वहां पर आपको दिखा देता हूं ताकि आपके पास ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन रहे रिलेटेड टू एग्जाम कब होगा। ठीक है, तो अगर हम नेट के ऊपर जाते हैं, ये UPSC की वेबसाइट है, तो UPSC की वेबसाइट को खोलते ही जहां पर आपकी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आती हैं, अगर वहां पर जाओगे तो पहली नोटिफिकेशन रिलेटेड टू आपका enforcement officer, account officer, EPFO exam से रिलेटेड है। आप जा सकते हो UPSC की वेबसाइट के ऊपर और फिर वहां जाकर के अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो जो न्यूज आपको दिख रही है वो क्या है, recruitment test of the 421 posts of enforcement officer, account officer, EPFO exam 2020 scheduled for ninth May, जो आपकी पहले डेट थी जिसके लिए आपके एडमिट कार्ड भी आए थे अभी 2-3 दिन पहले, is deferred. ठीक है, उसको रद्द कर दिया गया अभी के लिए till further notice. New date will be announced in due course. तो अभी कोई नई डेट अनाउंस नहीं हुई है। तो अगर इंटरनेट पर, यूट्यूब पर, गूगल पर, जीमेल पर, कहीं पर भी कोई भी कोई अफवाह उड़ा रहा है कि इस डेट को होगा एग्जाम, तो वो बिल्कुल गलत है। अभी कोई भी डेट एग्जाम की अनाउंस नहीं हुई है। हाँ, आपका अब 9 मई को पेपर नहीं है, ये आपने ध्यान रखना है। एडमिट कार्ड भी रिलीज हो गए थे, तो अपने आप को बचा के रखना है। ये नहीं कि 9 मई को वहां पर पहुंच जाओ कि चलो मैं चेक करके आता हूँ कहीं पेपर तो नहीं हो रहा। ठीक है, अगर कोई और नोटिफिकेशन आएगी तो वो भी आपके साथ शेयर हो जाएगी, तो चिंता नहीं करनी, अपडेट अपने आप आ जाता है अपने पास। 9 मई को आप पहुंच मत जाना उधर बेवकूफों की तरह। ठीक है, तो पेपर डेफर हो गया। अब इससे बिल्कुल भी किसी ने निराश नहीं होना। बच्चे निराश हो जाते हैं कि यार पेपर डेफर हो गया। आप ये सो, सोचकर चलो, ये पेपर 2019 में भरना हमने शुरू किया था, 2020 निकल गया, इक्कीस निक-, इक्कीस में भी अब पेपर नहीं हो रहा। तो इसको ये लेकर चलो कि God is giving you the opportunity कि ले बेटा तू अभी तैयार नहीं था इस पेपर के लिए, और अच्छे से तैयारी कर, मैं चाहता हूँ तेरा ये पेपर क्लियर हो। तो पॉजिटिव सेंस में सब कुछ लेना है। कोविड पॉजिटिव होने के अलावा बाकी सब चीज़ें जो है पॉजिटिव सेंस में आपने लेनी है। अपने पास और आराम से एक डेढ़ महीना तो कम से कम जाएगा ही जाएगा पोस्टपोन होके। ठीक है, तो अगर एक महीना भी लेकर के चलें कि 9 मई की जगह अब 9 जून को पेपर होगा, तब भी अपने पास एक महीना जो है आराम से आ जाता है और एक महीने में हम अच्छी खासी प्रिपरेशन कर देंगे। और अब तो क्योंकि आप शिक्षा के साथ जुड़ गए हो और आपने कहा कि सर आप क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करते हो, बच्चे बहुत, मैं उनका thank you भी उनको बोलना चाहूँगा जिनको कंटेंट पसंद आ रहा है।
तो अब एक महीना और मिल गया मेरे को, मैं भी आपको 10-15 दिन वीडियोस नहीं दे पाया क्योंकि मैं खुद कोविड पॉजिटिव हूँ, ठीक है, अभी भी मेरा नेगेटिव रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। तो अब अपने पास एक डेढ़ महीना और आ गया है, अपन एकदम पूरी तरह से इसको जम खाड़ देंगे एकदम, ठीक है ना। तो चिंता नहीं करनी है और अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। और ये नॉन वीडियो एमसीक्यू कोर्सेज थे, अब इनको लेने का आपको और ज़्यादा बेनिफिट हो जाता है और ज़्यादा एडवांटेज हो जाता है अगर आप ये कोर्सेज लेते हो, ठीक है। अगर आप labour law, social security, gap principle, gap के एमसीक्यूज लेना चाहते हो तो कॉम्बो कोर्स भी ले सकते हो, इंडिविजुअल कोर्सेज भी ले सकते हो। ये अभी नॉन वीडियो एमसीक्यू कोर्सेज हैं और ये जो सारे नॉन वीडियो एमसीक्यू कोर्सेज हैं इनमें अब बच्चों को मैंने ये डिसीजन लिया है कि अब बच्चों को जितनी आपकी यूट्यूब के लेक्चर्स हैं उन यूट्यूब के लेक्चर्स की पीडीएफ भी इन बच्चों को मिल जाएगी, ठीक है। सारी की सारी पीडीएफ जो है उनके कोर्स में अपलोड हो जाएगी जिन्होंने ही इनमें से कोई भी पेड कोर्स खरीदा हुआ है, ठीक है। उसके अलावा जो यूट्यूब पे पीडीएफ बच्चे मांग रहे हैं, ठीक है, उसके लिए भी हम कुछ ना कुछ निकालेंगे कि आपको सारी पीडीएफ जो है यूट्यूब की मिलती रहे, वो भी कुछ ना कुछ उसका भी जो है पेड में रहेगा, ठीक है। देखिए मैं हमेशा एक मैं आपके लिए वीडियो अभी और भी बनाऊंगा कि why I do sell some paid courses, क्यों, क्यों मैं शुरू से ही यूट्यूब पे मैंने कभी भी ये पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रखा कि मैं सब कुछ फ्री, जितना मैं यूट्यूब पे कराना चाहता हूँ उतना मैं यूट्यूब पे करा रहा हूँ। अगर मेरे को कोई कहता है कि सर आप लेबर लॉ पेड कोर्स करा दो, ठीक है, हम पे करने के लिए तैयार, मैं कहता हूँ नहीं, पेड कोर्स लेबर लॉ की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यूट्यूब पे फ्री में मैं सब कुछ करा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें पेड रखनी पड़ती हैं, उसके लिए भी हम डिस्कशन करेंगे कि क्यों ऐसा करना पड़ता है, लेकिन अभी वो ज़रूरी नहीं है। अब आपने तैयारी अपनी जो है वो ज़ोरों शोरों से करनी है। अगर एमसीक्यू कोर्सेज नहीं भी ले रहे, यूट्यूब पे बहुत सारा कंटेंट मैं डालने वाला हूँ हर सब्जेक्ट का, UPSC EPFO के, तो वहाँ से पढ़ाई करो, वो सारे क्वेश्चंस करो, अल्टीमेटली आपका पेपर क्लियर होगा, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है, ठीक है। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में वो आप पोस्ट कर सकते हो। और जो अपना मोराल है वो बिल्कुल हाई रखना है आपने, अपने आप को सेफ रखना है, अपनी फैमिली को आपने सेफ रखना है, बाहर नहीं घूमने जाना, ठीक है ना। चलिए तो मिलते हैं आप किसी दूसरी वीडियो में कंटेंट के साथ बहुत सारे, तब तक के लिए keep studying hard, all the best and bye bye.